Hi everyone, healer of the ages seven one seven tarot पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रिया और मैं लेकर आ गई हूं आप सभी के लिए फिर से एक और pick card and pick an angel number reading लेकर। सो, आज मैं आप लोगों के लिए जो रीडिंग लेकर आई हूँ, इस रीडिंग में देखने वाले हैं कि Ishwar ने, भगवान जी ने, डिवाइन में जिस भी रूप में आप उनको मानते हो, उन्होंने आप लोगों के लिए क्या सोचा हुआ है। तो क्या था ना कि एक मैसेज कि सब कुछ भगवान जी के ऊपर छोड़ दो, सब कुछ ऊपर वाले के ऊपर छोड़ दो, ये मैसेज बार बार ही रीडिंग्स में आ रहा था, है ना। तो यही मुझे इंस्पिरेशन मिली कि आज मैं आप सभी के लिए ये वाली रीडिंग्स लेकर आऊँ और देखते हैं यहाँ पर कि भगवान जी ने आप लोग के लिए क्या कुछ सोचा हुआ है। You know, बहुत बारी ऐसा होता है ना कि हम अपने एफर्ट्स कर कर के हार गए, हम अपनी मेहनत करते हुए हार गए और you know last में सब कुछ छोड़ना ही पड़ता है हमें, हमें let go करना ही पड़ता है। तो यहाँ पे डिवाइन की आप लोगों के लिए क्या प्लानिंग है, है ना, ये इस रीडिंग में देखेंगे। सो, मुझे पता नहीं ये पहले से फीलिंग आ रही है यहाँ पे, जैसे लोग ना बहुत सारी होप्स के साथ ही रीडिंग को देखने आ रहे हैं। सो डेफिनेटली मैं पूरी कोशिश करूँगी कि जो भी लोग इस रीडिंग को देखने आ रहे हैं, कोई ना कोई मैसेज यहाँ पर उन लोगों के लिए ज़रूर हो। तो जो भी ऑप्शन को आप सेलेक्ट करें पूरा ज़रूर देखिए उस रीडिंग को, क्योंकि कोई ना कोई मैसेज वहाँ पर आप, आप लोगों के लिए ज़रूर होगा। सो, यहाँ पर है ऑप्शन, दो ऑप्शन है एज यूजुअल आप लोगों के लिए। और आज यहाँ पर मैंने लॉर्ड शिवा एंड माँ काली की एनर्जीज रखी हुई है। तो आप देख सकते हैं ग्रुप नंबर फर्स्ट के लिए है यहाँ पे एंजल नंबर 1111 एंड साथ में है यहाँ पर महादेव का card. Okay, and group number two के लिए है यहाँ पर एंजल नंबर 1010 एंड साथ में यहाँ पे काली माँ का कार्ड। ठीक है, तो आप चाहें तो अगर महादेव और काली माँ से किसी की भी एनर्जी से आप इस रीडिंग में ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हैं, उनकी पिक्चर्स देख के आप उनसे ज़्यादा कनेक्ट कर पा रहे हैं, आप वो रीडिंग अपने लिए देख सकते हैं, नहीं तो आप सिंपली एंजल नंबर से अपने लिए रीडिंग को चूज़ कर सकते हैं। और टाइम स्टैम्प्स नीचे आप लोग को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। चूज़ करने में डिफ़िकल्टी हो रही हो तो दोनों रीडिंग्स को देख लेना, जिसकी एनर्जीज आपसे रेजोनेट करें आप उसे अपने लिए रख लेना, अपने लिए मान लेना। ओके, सो चलिए अभी ऑप्शन फर्स्ट के साथ इस रीडिंग को शुरू करते हैं। हेलो ऑप्शन फर्स्ट, तो अगर आप लोगों ने महादेव का कार्ड चूज़ किया है या फिर से आप लोगों को एंजल नंबर 1111 बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करा है, ऑप्शन फर्स्ट को चूज़ किया है, तो चलिए देख लेते हैं डिवाइन ने, Ishwar ने आप लोगों के लिए क्या सोच रखा है, क्या प्लानिंग है उनकी आप लोगों के लिए और क्या कुछ ब्लेसिंग आप लोगों की लाइफ में आ रही है, क्या कुछ guidance है आप लोगों के लिए, क्या कुछ एडवाइस है, ये सारी चीज़ें यहाँ पर इस रीडिंग में देखेंगे। timeless reading है ये और मेल फीमेल कोई भी इस रीडिंग को देख सकता है। साथ में आप किसी भी एज ग्रुप से हैं तो भी इस रीडिंग को अपने लिए देख सकते हैं। ठीक है, सो ऑप्शन फर्स्ट। <clears throat> हम्म। मुझे एग्जैक्टली यही एनर्जीज फील हो रही थी रीडिंग करते वक्त भी आप लोगों की, कि मैंने पहले ही बोला था इंट्रो में कि इस रीडिंग को आज जो लोग देखने आ रहे हैं ना, वो बहुत ज़्यादा किसी तरीके से उम्मीदों से आ रहे हैं, है ना। लाइफ में बहुत सारी डिफ़िकल्टीज रही हैं, डिफ़िकल्ट फेजेस रहे हैं और एक ऐसी सिचुएशन आप लोगों की लाइफ में कहीं ना कहीं ज़रूर होगी कि जहाँ पर द-, मतलब दर्द भी है, पेन भी है जहाँ पर, लेकिन फिर भी मुस्कुरा भी रहे हो और भगवान जी के ऊपर भरोसा भी कर रहे हो कि आज नहीं तो कल सब ठीक हो जाएगा और जो होता है वो किसी न किसी रीज़न से होता है। ये चीज़ मैं आप लोगों के लिए देख रही हूँ और एक मैसेज मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए मिल रहा है ऑप्शन फर्स्ट की आपको आपके सब्र का फल ज़रूर मिलेगा। देखते हैं, यहाँ पे बताती हूँ मैं। Option first, <clears throat> Knight of Swords, Five of Wands, Queen of Wands and Three of Cups. And यहाँ पे है wheel of fortune. So option first, अगर यहाँ पर मैं बात करूँ आप लोगों के कि क्या सोचा है डिवाइन ने, सबसे पहले आप लोगों की थोड़ी बहुत एनर्जीज की यहाँ पर मैं बात करूँ ना, तो <clears throat> काफ़ी सारे कॉन्फ्लिक्ट्स लाइफ में चल रहे हैं, काफ़ी सारी उलझनें लाइफ में चल रही हैं और बहुत सारी चीज़ों में ना आप स्टक फील कर रहे हो कि मैं यहाँ से आगे नहीं बढ़ पा रहा। और बहुत सारे लोग यहाँ पर इस वक्त ना दूसरे लोगों को ब्लेम कर रहे हैं, इसकी वजह से मेरी लाइफ ख़राब हो गई, इसने मेरे को चीट किया, इसने मेरे को धोखा दिया, इसने मेरे साथ ऐसे किया, इसने मेरे साथ इतना बुरा किया, ये इतना खुदगर्ज है, ये इतना बुरा, मतलब you know दूसरे लोगों की वजह से जैसे काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आप लोगों की लाइफ में क्रिएट हुई हैं। अभी यहाँ पर आप लोगों के लिए पहला मैसेज ऑप्शन फर्स्ट ये है कि दूसरों को ब्लेम करना ना आप लोगों को थोड़ा सा छोड़ना पड़ेगा। अब देखो, हो सकता है बहुत मुश्किल हो ये आपके लिए, है ना, लेकिन यहाँ पर क्या कहा जा रहा है कि ब्लेमिंग वाली एनर्जी से बाहर निकलो। अब जो है यही है और यहीं से आपको चेंज करना है, यहीं से आपको बदलाव करना है। तो चीज़ों की रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको अपने ऊपर लेनी पड़ेगी। अपनी लाइफ के लिए आप खुद रिस्पॉन्सिबल हैं।
आप लोगों ने बहुत सारी एक्सपेक्टेशंस दूसरों से रखी हैं और इसी की वजह से कहीं ना कहीं ना प्रॉब्लम्स भी आपकी लाइफ में आई और एक्सपेक्टेशंस भी इसीलिए हुई बिकॉज़ आपने करा होगा बहुत ज़्यादा, आपने आप लोगों से अटैच हो जाते हो बहुत जल्दी, आप उम्मीदें लगा लेते हो, है ना। तो अभी यहाँ पर एक तो पहला मैसेज आप लोगों के लिए ये है ऑप्शन फर्स्ट कि जैसे मैंने कहा कि ब्लेमिंग वाली एनर्जी से बाहर निकलो, आप खुद अपनी लाइफ के लिए रिस्पॉन्सिबल हो। दूसरा, लोगों से एक्सपेक्टेशंस थोड़ी सी आप लोगों को कम करनी पड़ेंगी। अब मैं बात करूँ कि भगवान जी ने आप लोगों के लिए क्या सोचा है, तो देखो जिन भी लोगों ने आपके साथ गलत किया है ना, ऑप्शन फर्स्ट, समय आने पर ना उनको उनके किए का फल तो ज़रूर मिलेगा। तो आप अपने मन में से वो चीज़ को निकाल दो। यहाँ पे डिवाइन की तरफ से मैसेज ये है कि मैं हूँ ना तुम्हारे साथ, मैं खड़ा हूँ ना तुम्हारे साथ, तुम्हारी जो प्रेयर्स हैं मैं सुन रहा हूँ, ठीक है। और समय आने पर तुम्हें तुम्हारा फल भी ज़रूर मिलेगा। लेकिन ये जो कुछ चीज़ें हैं यहाँ पर तुम्हारे लेसन्स हैं, यहाँ पर तुम्हारी लर्निंग है, <clears throat> यहाँ पर तुम्हें इन चीज़ों से, इन चीज़ों को फेस करके आगे बढ़ना ही पड़ेगा, तभी तुम्हें तुम्हारी लर्निंग्स मिलेंगी, तुम्हारे लेसन मिलेंगे। और यकीन मानिए, you know, जब हम इन सारी चीज़ों से आगे बढ़कर निकलते हैं, एक दो तीन साल बाद जब हम पीछे मुड़कर देखते हैं, हम बहुत बदल चुके होते हैं, हम बहुत चेंज हो चुके होते हैं, हमारे अंदर बहुत मैच्योरिटी आ चुकी होती है। तो यहाँ पर यही चीज़ ऑप्शन फर्स्ट मैं आप लोगों के लिए देख रही हूँ कि डिवाइन की तरफ से मैसेज यही है यहाँ पे कि सक्सेस आप लोगों को ज़रूर मिलेगी, ठीक है, ग्रोथ आपकी लाइफ में ज़रूर आएगी, जो खुशियाँ आप चाहते हो वो ज़रूर आप लोगों को मिलेंगी। लेकिन कुछ चीज़ों से, कुछ जो बर्डन्स आपने अपने ऊपर ले रखे हैं ना, आपको उनसे खुद को आज़ाद करना पड़ेगा। और यही एक रीज़न है कि यहाँ पे कुछ लोगों को ना समटाइम्स कभी बैक में पेन हो रहा है, कभी नीज़ में पेन हो रहा है, कभी जॉइंट्स में पेन हो रहा है, कभी हेडेक बहुत ज़्यादा हो रहा है, बेवजह you know कुछ भी <clears throat> प्रॉब्लम कुछ ना कुछ लगे रह रही है आप लोग की बॉडी के साथ। वो जो आपकी बॉडी में जो स्टक एनर्जीज है ना, वो इसी तरीके से निकल रही है। यहाँ पे कहा जा रहा है उसको लेट गो कर दो, उसको निकाल दो अपने अंदर से, उसकी कोई जगह नहीं है आपकी लाइफ में। कुछ तो लोगों ने किया, उनने तो जो करना था वो किया ही, अब आप क्योंकि उसको रख के बैठे हो तो आप खुद को और ज़्यादा हर्ट कर रहे हो। तो यहाँ पर कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि उसको अपने दिल में से निकाल दो, वो चीज़ों को, वो बातों को, वो यादों को। यहाँ पर ईजी नहीं होता है, लेकिन मूव ऑन का मतलब देखो ये नहीं कि आप भूल गए, आपने वैनिश कर दिया। मूव ऑन का मतलब ये है कि आप उसके बारे में सोच भी रहे हो ना अपने पास्ट के बारे में, तो आपको फ़र्क नहीं पड़ रहा है, आप खुद को हील कर चुके हो, यही है मूव ऑन। तो वही चीज़ यहाँ पे ऑप्शन फर्स्ट कही जा रही है कि अपनी लाइफ में अपनी खुशियों की तरफ आगे बढ़ो। भगवान जी ने आप लोगों के लिए you know देखा जाए यहाँ पर तो आपके सपने तो यहाँ पे ज़रूर पूरे होंगे और जब जब आपको मदद की ज़रूरत पड़ेगी वो मदद भी आपको मिलेगी। अब जैसे ये रीडिंग आपसे रेजोनेट कर रही है तो ये भी आपकी हेल्प ही हो रही है ना, आपको, आपको, आपको मार्गदर्शन मिल रहा है कि, अ, मुझे कहाँ पर आगे जाना है, मुझे क्या करना है, वो चीज़ें हैं। थोड़ा सा कुछ लोगों के लिए मुझे यहाँ पर ये भी मैसेज मिल रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि आपको थोड़ा सा अपना जगह को चेंज करना पड़ेगा। या तो आप ऑफिस चेंज कर रहे हो, अपनी जॉब चेंज कर रहे हो, अपने काम करने का प्लेस चेंज कर रहे हो, थोड़ा सा चेंज करना पड़ेगा यहाँ पर कुछ लोगों को, तब भी यहाँ पर आपकी समस्याओं का समाधान निकलेगा। देखते हैं यहाँ पे और क्या मैसेजेस हैं, क्या guidance है, क्या सोचा है भगवान जी ने। Option first, magician and the mirror, and ये सोचा गया है आपके लिए। <laughs> ये बहुत ही पावरफुल एनर्जी है और इस पावरफुल एनर्जी के लिए आप कहीं ना कहीं बने हुए हैं। आप इन टॉक्सिक एनर्जीज़ के लिए नहीं हो, आप इन टॉक्सिक रिश्तों के लिए, टॉक्सिक लोगों के लिए नहीं हो। आप ये एक्सपीरियंस करने के लिए, ये वननेस की एनर्जी, ये होलनेस की एनर्जी, ये मैजिशियन वाली एनर्जी कि I can manifest anything in my life, I can achieve anything in my life, I can do anything, and you know वैसी काइंड ऑफ एनर्जी, um, यहाँ पर मुझे आप लोगों के लिए फील हो रही है, जहाँ पे आपको अपने ऊपर भरोसा है, जहाँ पे आप चीज़ों को बैलेंस करना जानते हो, जहाँ पे आपके कम्युनिकेशंस अच्छे हैं, जहाँ पे आप डिवाइन पावर को बहुत अच्छे से तरीके से समझते हो, जहाँ पे आप यूनिवर्स को बहुत अच्छे तरीके से समझते हो। तो इन सब चीज़ों से निकलना ना आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी, नहीं तो आप यहीं फंसे रह जाते, आप यहीं फंसे रह जाते हो ऑप्शन फर्स्ट। इन सबसे निकालने के लिए हुआ है जो भी कुछ आप लोगों के साथ हुआ पास्ट में ना, बस ये है यहाँ पर। फिफ्थ चक्र, मैंने कम्युनिकेशन की बात करी थी, मुझे यहाँ पे कम्युनिकेशन का मैसेज भी मिला था और यहाँ पे फिफ्थ चक्रा की ही एनर्जी है, तो अपने कम्युनिकेशंस के ऊपर काम करो। देखो कम्युनिकेशन की ज़रूरत केवल ऐसा नहीं है कि हमें हमारे प्रोफेशन में ही पड़ती है, कम्युनिकेशंस हमारे रिश्तों में भी काम आते हैं। कोई बात बिगड़ रही है उसको संभालने में भी कम्युनिकेशंस काम आते हैं, राइट। तो you know हमारा कितना इम्पैक्ट किसी के ऊपर पड़ रहा है, ये सारा डिपार्टमेंट हमारे थ्रोट चक्रा के ऊपर है। अच्छा ठीक है, चलो मैं खैर इतना ही याद रखिए ऑप्शन फर्स्ट कि अपने थ्रोट चक्रा के ऊपर आप लोग काम करें, योगा करें, भ्रामरी प्राणायाम हो गया, तो कुछ ऐसे प्राणायाम भी हैं जो कि आपके थ्रोट चक्रा को बैलेंस करते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा बोलने की प्रैक्टिस करिए, you know जैसे क्या है ना, मिरर में जाओ, कोई प्रेजेंटेशन देनी है आप उसे दस बार ही प्रैक्टिस करो, कॉन्फिडेंटली कोई स्पीच देने की प्रैक्टिस करो। अब चाहो आ, तो आप, मैंने पेयर कर रखा है इसे, ये है लैपिस लज़ूली, तो ये थ्रोट चक्रा के लिए बहुत ही अमेजिंग क्रिस्टल है, मैनिफेस्ट करने के भी काम में आता है, आपकी ओवरऑल वाइब्रेशन को रेज करता है, तो आप अपने लिए लैपिस लज़ूली भी वियर कर सकते हो। ओके, एंड यहाँ पे है हैप्पी फैमिली का मैसेज।
सब कुछ ठीक हो जाएगा। ये थोड़ा सा वक्त you know कभी कभी सबकी लाइफ में आ जाता है जहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स चल रही हैं, कुछ परेशानी चल रही है। यहाँ पे डिवाइन की तरफ से यही मैसेज आप लोगों के लिए आ रहा है, सब कुछ ठीक हो जाएगा, है ना। मैंने कहा ना, ऑप्शन फर्स्ट आप याद रखें कि जो भी कुछ आपको हुआ है ना, वो बस इसलिए हुआ है आप लोगों के साथ कि आप इस फेज से बाहर निकलो, क्योंकि आगे एक बहुत बड़ा सफ़र, एक बहुत कुछ बड़ा जैसे आपके लिए वेट कर रहा है, और आप वहीं रहते हो, उन्हीं लोगों में रहते हो, आप उन्हीं ऑफिस में रहोगे तो आप वहीं फंसे रहोगे, आप उसी को अपनी दुनिया समझोगे, जबकि वो आपकी दुनिया नहीं है, जबकि वो आपका प्लेस नहीं है। ठीक है, और देखते हैं यहाँ से क्या guidance है। Option first, Kuan Yin, care and compassion, choose to be loved, do what is right for everyone involved, offer a helping hand. Hmm. Mother Earth Gaia, Earth connection, Lady Venus. Okay. देखो ऑप्शन फर्स्ट, यू नो दूसरे लोग कैसे हैं ना, है ना, हमें उनके जैसा नहीं बनना, हमें अपनी पर्सनालिटी खुद बनानी है, हमें अपना रास्ता खुद चुनना है, हमें कैसे जीना है ये हमें खुद डिसाइड करना है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि हालाँकि आपके कुछ एक्सपीरियंसेस जो हैं वो लोगों के साथ अच्छे नहीं रहे, अम, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम आई या जो भी कुछ है, लेकिन यहाँ पे आप लोगों के लिए मैसेज ये है कि आपको रूड नहीं होना है, आपको निर्दयी नहीं होना है। आप प्यार के लिए बने हो, आपके अंदर बहुत प्यार है और आपको उसको जगाए रखना है। चीज़ें बस ये हुई कि आप बह गए या जो भी कुछ है, आपने गलत डिसीज़न ले लिए या गलत ऑफिस चूज़ कर लिया या यू नो गलत लोगों को अपना समझा या जो भी कुछ है, लेकिन अपने प्यार वाले स्वभाव को आपको नहीं छोड़ना, हर्टलेस आपको नहीं बनना है। बेसिकली ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। ऑफर ए हेल्पिंग हैंड, तो अगर कोई मदद के लिए आपके पास आए ज़रूर मदद करें, लेकिन एक्सपेक्टेशंस नहीं रखें बदले में। मदद करो, हेल्प करो और जस्ट रिलीज़। जब आपको ज़रूरत होगी भगवान जी ना किसी ना किसी रूप में आपके पास वापस से वो भेज ही देंगे, है ना। क्योंकि ये कहते हैं ना कि भैया ये दुनिया गोल है, लौट कर जो तुम करोगे वो तुम्हारे सामने ही आएगा। तो वही चीज़ यहाँ पे कही जा रही है कि एक तो अपने आप को ढेर सारा प्यार करो, खुद को दिन भर बोलते रहो I love myself, I love myself, I love myself, you know दिन भर खुद को फील करके ये बोलते रहो और देखना आपको इंस्टेंटली यू नो एक दो दिन में अच्छा फील होने लग जाएगा। आप खुद की केयर करने लग जाओगे, आप अपने बारे में यू नो करो करो। <laughs> और वापस से आके ना जो भी आप ये देखो आज आप you know कोई भी कमेंट करना, ठीक है ना, कि आप इसको करोगे ज़रूर करोगे, और दो तीन दिन बाद आके ना उसी कमेंट पर अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करना। वापस से आके अब देखती हूँ कितने लोगों के रिप्लाई आते हैं वापस से, ठीक है ना। तो ये आप सबके लिए एक एक्टिविटी है, आपने ये करनी है और मुझे वापस से आके आपको बताना है कि आपको अभी कैसा फील हो रहा है, आपको क्या चेंज फील हो रहा है, क्योंकि होगा, होगा ही होगा, राइट। तो ये सबने करना है, ओके। इसके बाद यहाँ पे मदर अर्थ गाया की एनर्जी है, be mindful of the planet, come back to earth, stay grounded. Option first, आप खुद को नहीं पहचान रहे हो। अब में से बहुत सारे लोग ना केवल मैंने कहा ना आप उसी चीज़ को अपनी दुनिया समझ रहे हो, यही प्यार, पैसा, घर, परिवार, लेकिन आप उससे कहीं ज़्यादा हो। आपके अंदर एक हीलर छुपा हुआ है, आप एक हीलर हो, आप खुद को हील करने आए हो, आप अपनी सोल को एक्सपेंड करने इस दुनिया में आए हो। तो आप अपने वो बिगर पर्पस से कनेक्ट कर सको ना, इसलिए ये कुछ, कुछ चीज़ें हैं जैसे आपके जीवन में हुई। तो यहाँ पर क्या कहा जा रहा है, प्रकृति से अपना नेचर यू नो अच्छा करिए। कुछ लोग पता नहीं क्यों ये Ishwar ne आप लोगों के लिए क्या सोचा ये रीडिंग है, लेकिन कुछ लोग जैसे ट्रस्ट नहीं कर रहे हैं, भगवान जी पे भरोसा नहीं कर रहे हैं, अब बस वो रीडिंग देखने आ गए। तो आप लोगों के लिए ये मैसेज है, भगवान जी पर भरोसा नहीं कर रहे मत करो, प्रकृति पे तो करते हो ना, कर्मों पे तो करते हो ना, यूनिवर्स को तो मानते हो ना, ऐसी कोई शक्ति तो है ना जिसने यू नो ये पूरी दुनिया की रचना करी है, ये तो आप मानते हो ना, और वो आपके साथ ही है, वो आपके अंदर ही है, प्रैक्टिकली मान लो <laughs> चीज़ों को। हाँ, तो उसी एनर्जी से यहाँ पे कहा जा रहा है कि कनेक्ट करना है, ठीक है ना। लेडी वीनस की एनर्जी है, downloads and understanding, truth is being revealed, deep insights are coming from heaven and the astral realm. तो यहाँ पर भाई आपको बहुत जल्दी ना सच का पता लगने वाला है। Ishwar ने बहुत कुछ सोच रखा है। यहाँ पर डायमंड की एनर्जी और जस्ट लाइक आप खुद हीरा हो, आप खुद हीरा हो ऑप्शन फर्स्ट, लेकिन आप ना कहीं गंदगी में फंस गए, और जैसे हीरा भी कोयले की खान में ही निकलता है, राइट। तो वो कोयला यू नो आपका स्वभाव नहीं है, आपका स्वभाव जो है वो आप हीरा है। आप समझ रहे हो ऑप्शन फर्स्ट में क्या कहने की कोशिश कर रही हूँ। तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें आपको समय के साथ रिवील होंगी, समय के साथ आपके सारे सवालों के जवाब भी आपको मिलेंगे। फिलहाल आपको एक बिगर पर्पस के लिए तैयार किया जा रहा है, कुछ करना है भाई आपको, कुछ करना है और उसी के लिए आपको तैयार किया जा रहा है। यू नो जैसे आर्मी में भी जाना होता है तो ये बहुत प्रैक्टिस चलती है लोगों की, है ना, उनको ट्रेन किया जाता है। इट जस्ट लाइक आपको वो ट्रेन किया जा रहा है यहाँ पर वो बिगर पर्पस को अचीव करने के लिए। तो जो हो रहा है ना, खुश खुशी खुशी यू नो उसको उसको एक्सेप्ट करो, ये चीज़ यहाँ पे है। और देखते हैं यहाँ पर क्या मैसेजेस हैं। Option first, भक्ति। <clears throat> ओजस, देखो अपनी health का बहुत सारा ख्याल रखना है। ऑप्शन फर्स्ट, ये मैसेज यहाँ पर आप लोग के लिए है, health को नेग्लेक्ट नहीं करना बिल्कुल भी, और अपनी health के लिए कॉन्शियस रहना। मैंने कहा ना, आप जितना चीज़ों को अपने अंदर स्टक रखोगे वो health इश्यूज़ के थ्रू बाहर निकलेंगे, तो बस समझ जाओ वहीं पर, हाँ, कि कुछ चीज़ों को let go करने की ज़रूरत है। दूसरा यहाँ पे भक्ति का मैसेज है। भक्ति प्यार है, प्रेम है ईश्वर के लिए, है ना। और यहाँ पर भी प्यार का मैसेज आप लोगों के लिए मिला। अपने प्यार वाले स्वभाव को आप लोगों को नहीं छोड़ना, ऑप्शन फर्स्ट, ठीक है। कुछ लोग तो यहाँ पे ऐसे होंगे जो बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल अप्रोच वाले हैं, लेकिन कुछ लोग बहुत ज़्यादा ऐस-, ऐसे हैं जो कि, क्योंकि प्यार आप लोगों के अंदर बहुत ज़्यादा है ना, भक्ति वही इंसान कर सकता है जिसके अंदर प्यार है, जिसके अंदर इमोशन है, जिसके अंदर you know बहुत सारी भावनाएं हैं। तो फिर आप एक अनकंडीशनल love वाली एनर्जीज में जा सकते हो, है ना। तो वही चीज़ यहाँ पे कही जा रही है कि भगवान जी से, ईश्वर से, जिस भी रूप में मानते हो डजेंट मैटर, लेकिन उनसे वो लेवल का कनेक्शन जो जुड़ेगा ना, वो भक्ति के माध्यम से। कहते हैं ना, ईश्वर के पाने के दो रास्ते हैं, एक तो ज्ञान का है, एक भक्ति का है। मैं दोनों पे चलना बिलीव करती हूँ, दोनों को बैलेंस करके चलने पे बिलीव करती हूँ, लेकिन फ़िलहाल यहाँ पर आप लोग के लिए कहा जा रहा है कि वो भक्ति वाले मार्ग पे चलो, ठीक है। और देखते हैं यहाँ से पैशन, <clears throat> ओके, स्ट्रेंथ। सो यहाँ पर भाई अपने आप से कहा जा रहा है ऑप्शन फर्स्ट कि अपने अंदर पैशन को जगाओ। बहुत स्ट्रेंथ है आप लोगों के अंदर, बहुत शक्ति है। खुद को अंडरस्टिमेट आप लोगों को नहीं करना है, अपनी केयर करो। You know I don't know but कुछ लोग ऐसे हैं जैसे किसी ने आपसे कहा कि तुम, तुम कहाँ ये जैसे ये डिज़र्व करते हो या तुम इतने खूबसूरत नहीं, I don't know क्या, क्या कहा किसी ने, लेकिन आप ना सेल्फ डाउट में चले गए, यार मुझ में कुछ कमी है, मैं अच्छा नहीं हूँ, मैं अच्छी नहीं दिख रही, मैं अच्छा नहीं दिखता हूँ, I don't know. लेकिन यहाँ पे कहा जा रहा है भाई आप बहुत खूबसूरत हो, आप बहुत ब्यूटीफुल हो, option first. You know sometimes हमें हमारा कॉन्फिडेंस you know beautiful बनाता है। हम कैसे अपनी बात को रख रहे हैं, हमारे जीवन के क्या प्रिंसिपल है, वो हमारी पर्सनैलिटी में एक चार्म लेकर आता है, हमारे ऑरा को स्ट्रॉन्ग करते हैं, हमें वाइब्रेंट करते हैं। तो यहाँ पर आपको अपनी पर्सनैलिटी इन्हेंस करनी है ऑप्शन फर्स्ट। अब वो कैसे होंगी, अपने ऊपर काम करो, ठीक है ना। यही चीज़ यहाँ पे कही जा रही है।
आप अपने आप में परफेक्ट हो, आप अपने आप में बहुत ही ब्यूटीफुल हो, ये चीज़ आपने याद रखनी है आज से। और मैंने बताया ही, I love myself, I love myself, I love myself. खुद को ये एफर्मेशन देते रहो जब भी आपको याद आए। ओके, सो ऑप्शन फर्स्ट ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करिएगा। अच्छी लगी हो तो उसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए bye. Hello option two, so अगर आप लोगों ने माँ काली का कार्ड चूज़ किया है और साथ में एंजल नंबर 1010, तो चलिए देख लेते हैं Ishwar ne आप लोगों के लिए क्या सोचा हुआ है, आप लोगों के लिए क्या guidance है, क्या एडवाइस है, सारी चीज़ें यहाँ पर आप लोगों के लिए देखेंगे। सो ये कार्ड को यहाँ पर साइड से रख देते हैं एंड शफल कर लेते हैं ऑप्शन टू। एंड ये जो रीडिंग है टाइमलेस रीडिंग है, जब भी आप लोग देखोगे आप लोग के लिए रहेगी। एंड मेल फीमेल कोई भी इस रीडिंग को देख सकता है, साथ में किसी भी एज ग्रुप से हो आप तो भी इस रीडिंग को अपने लिए चेक कर सकते हो। ओके, तो चलिए देख लेते हैं option two. Hey, High Priestess, Three of Swords, Five of Cups, Nine of Cups. <clears throat> Okay, recently कुछ लोगों का यहाँ पे हो सकता है भाई किसी तरीके से कोई सपना टूटा हो। मैं केवल ऐसा नहीं कर, love लाइफ की बात नहीं कर रही हूँ यहाँ पर, लेकिन कोई भी सपना हो सकता है, कोई भी उम्मीद हो सकती है। अ, अपने करियर के रिलेटेड आपने कुछ सोचा, कहीं से कोई उम्मीद लगाई, कुछ तो यहाँ पर ऐसा हुआ है जिसकी वजह से आप लोग थोड़ा सा डिसअपॉइंट अपनी लाइफ में हुए हो। और इनसाइड, डीप इनसाइड आपको मालूम है कि जो होता है अच्छे के लिए होता है, तो आप ये भी चीज़ पर बिलीव कर रहे हो, लेकिन फिर भी थोड़ा बहुत तकलीफ़ तो आपको हो रही है, जैसे आसपास वाले लोग क्या सोचेंगे, I don't know, पर लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं, कुछ सोशल ऐसे टर्म्स हैं जिनकी वजह से you know आपका थोड़ा सा ऐसा हो रहा है कि परेशानी हो रही है कि अरे काश ऐसा हो जाता, काश ये हो जाता, काश मैं ये अचीव कर लेता, काश ये मुझे मिल जाता। अ, कुछ ऐसी चीज़ें। यहाँ पर आप लोगों के लिए guidance ये है ऑप्शन जो कि जो भी कुछ आप लोगों ने खोया है, जो भी कुछ आप लोगों के लिए हुआ है, आपके अच्छे के लिए वो आपके साथ हुआ है, ये आपको पता है, है ना, ये आपको पता है, डीप इनसाइड आप इस पर बिलीव कर रहे हो, आपको इंट्यूशन आ रही है, आप लोग बहुत इंट्यूटिव होंगे बाय the way. यहाँ पे हाई प्रीस्टेस की एनर्जी है, यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स की एनर्जी है। आप लोग कहीं ना कहीं बहुत ही इंट्यूटिव हो, बहुत ही साइकिक हो, क्या होने वाला है आपको पहले से ही वो सेंस हो जाता होगा। साथ में ना आप दूसरों के इमोशंस को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हो, आप सही गलत को बहुत अच्छे तरीके से समझ सकते हो, बहुत मैच्योर हो ऑप्शन टू, बहुत मैच्योर हो अपनी लाइफ में।
और you know सही कर्म करने के ऊपर बिलीव करते हो। इवन से बहुत सारी मुश्किलें भी जब आपकी लाइफ में आती है ना, आप सोल्यूशन की तरफ जाते हो, ना कि बस रोने बैठ जाते हैं, हाय मेरे साथ ऐसा हो गया। ऑफ कोर्स दुख तो होता है, लेकिन आप संभालते हो, आप चीज़ों को संभालने पर बिलीव करते हो। आप मतलब बहुत मैच्योर ऑप्शन टू मैं ऐसे ही यहाँ पर आप लोगों के लिए कहूँगी, हिम्मत नहीं हारते जल्दी से। कुछ गलत भी हो जाता है फिर से खड़े हो जाते हो, फिर से शुरुआत करते हो। तो ये एक चीज़ मैं आप लोगों के अंदर देख रही हूँ। और आपकी इसी आदत की वजह से ना ऑप्शन टू, मतलब जैसे होता है ना कि आपके एंजल्स, आपके स्पिरिट गाइड सब आपसे बहुत ज़्यादा कनेक्टेड हैं, आपको हेल्प करते हैं वो, क्योंकि आप अपनी मदद करना चाहते हो, क्योंकि आप अपनी लाइफ में एक पॉजिटिव अप्रोच से आगे बढ़ना चाहते हो। ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है। तो अभी बात करें कि भगवान जी ने आप लोगों के लिए क्या सोचा है। देखो सारी खुशियाँ मिलेंगी यहाँ पर, मतलब इस मटीरियल वर्ल्ड के रिलेटेड जो भी खुशी है, है ना, वो आपको ज़रूर मिलेगी। प्यार है, पैसा है, अच्छा घर चाहिए, है ना, वो सब कुछ मैं आप लोगों को मिलते हुए देख, देख रही हूँ। अब ऑफ कोर्स देखो, you know ज़िंदगी है तो कुछ अप एंड डाउन तो चलता रहता है, तो उसकी मैं बात नहीं करूँगी, लेकिन सब कुछ आपको मिलेगा, सारी चीज़ें आपको मिलेंगी, है ना। और मैं ये भी देख रही हूँ कि आप आगे जाकर ना बहुत बड़े लेवल पे जैसे डोनेशन कर रहे हो। I don't know आपका जैसे सपना है कि मैं स्कूल ओपन करवाऊँ, मैं, मैं, मैं ट्यूशन दूँ फ्री में, मैं गरीब लोगों को पढ़ने में हेल्प, पता नहीं क्या है, लेकिन कुछ ऐसा सपना है कि मैं एजुकेशन रिलेटेड कुछ ना कुछ एजुकेशन रिलेटेड आपका सपना हो सकता है, मुझे बताइएगा। तो वो चीज़ है। और ये एजुकेशन केवल किताबी पढ़ाई नहीं है, किसी भी टॉपिक पे हो सकती है, कोई भी सेक्टर, कोई भी फील्ड, है ना, कि मैं इस पे अवेयरनेस लेकर आऊँ, मैं इस चीज़ पर बातचीत करूँ, मैं इस चीज़ को you know लोगों के अंदर वो जागरूकता लेकर आऊँ, पता नहीं क्या ऑप्शन जो, लेकिन यस ऐसा कुछ मुझे यहाँ पर आप लोगों के लिए नज़र आ रहा है। और मैं क्या बोलूँ, आप लोग तो शायद ऑलरेडी बहुत पॉजिटिव हो, बहुत स्पिरिचुअल हो, खुद आप लोग हीलर हो सकते हो, है ना, काफ़ी बैलेंस पर्सन हो, लेकिन बस शायद आप लोग रीडिंग देखने आ गए कि देख लेते हैं <laughs> कुछ मैसेज हो भगवान जी की तरफ से तो हमारे लिए। बट डीप इनसाइड ये सारी चीज़ें जो मैं यहाँ पर आपको बता रही हूँ आपको पहले से ही पता होंगी, कुछ नया नहीं है ये। और बस दिल किया होगा शायद आप लोगों का ऑप्शन टू की रीडिंग देख लेते हैं। हाँ, मुझे ऐसे ही यहाँ पे फीलिंग आ रही है। <laughs> अब देखो मैं उनकी बात नहीं करूँगी, देखो क्योंकि जैसे मैंने कहा कि कुछ अप्स एंड डाउन्स तो सभी की लाइफ में चलते रहते हैं, तो यहाँ पर बस ये कहा जा रहा है कि इतना परेशान ना हो, ठीक है ना। दी टेम्पल पाथ की एनर्जी है और देखो कार्ड्स कैसे जंप कर कर के आ रहे हैं ना। The temple path, door to romance, okay, बहुत स्पिरिचुअल हो ऑप्शन टू, बहुत स्पिरिचुअल हो आप लोग। और मुझे नहीं पता, लेकिन आप लोग हो सकता है अकल साइंस में हो, आप लोग टीचर हो, आप लोग डॉक्टर हो, आ, आप लोग हीलर हो, या आप दूसरे लोगों को गाइड करते हो, कोच हो आप, कुछ ना कुछ हो सकता है कि आप लोग इस फील्ड से हो, या अगर इन फील्ड से भी नहीं हो ना तो आपके अंदर तो भाई एक हीलर है ही है। आप सबकी हेल्प करते हो, आप सबकी मदद करते हो, आप दूसरे लोगों को बहुत अच्छे तरीके से गाइड करते हो। ये चीज़ आप लोग के अंदर कहीं ना कहीं मैं देख रही हूँ। अभी भगवान जी ने क्या सोचा है, जैसे मैंने कहा कि सब कुछ मिलेगा, बस यहाँ पे कहा जा रहा है कि जो छोटी-छोटी चीज़ों से अटैच हो जाते हो ना, वो मत हुआ करो। अभी आपको किस चीज़ पर काम करना है, अटैचमेंट रिलीज के ऊपर काम करना है, है ना। ये मैसेज यहाँ पर आप लोगों के लिए है। और ज़्यादा हेडेक नहीं लेनी है, you know, ये अपने आप होता जाएगा, आप बस अपने ऊपर काम करते चलो। और डेफिनेटली यहाँ पे जो भी लोग ये रीडिंग को देख रहे हैं, कोई ना कोई स्पिरिचुअल रूटीन तो होगा कि डेली बेसिस पे आप मेडिटेशन कर रहे हो, आप एफर्मेशन दे रहे हो, कोई अच्छी किताब पढ़ रहे हो। अगर आप चाहें तो ज़रूर शेयर करिएगा अपने से रिलेटेड कुछ ऐसी चीज़ें जिनने आपको आपकी स्पिरिचुअल जर्नी में बहुत हेल्प किया हो और दूसरे लोग भी उस कमेंट को रीड करके you know उनकी भी हेल्प हो सके। तो ज़रूर से आप अपने बारे में कुछ चीज़ों को ज़रूर शेयर करिएगा जिन्होंने आपको आपकी जर्नी में मदद करी, हेल्प करी। ये मैं आप लोगों से ज़रूर कहूँगी। जो जो रोमांस का यहाँ पे मैसेज है, प्यार बहुत सारा मिलेगा। और ये प्यार मुझे केवल ऐसा नज़र नहीं आ रहा कि एक हस्बैंड वाइफ वाला हो, केवल एक लव रिलेशनशिप वाला हो। मैं तो यहाँ पे ढेर सारा भर भर के प्यार आपके जीवन में देख रही हूँ कि आपको लोगों से भी बहुत प्यार मिल रहा है। क्योंकि मैंने बोला ना, आप मदद कर रहे हो, आप डोनेशन कर रहे हो, आप चैरिटी वर्क कर रहे हो, आप हेल्प कर रहे हो, आप हील कर रहे हो, आपको बहुत प्यार मिल रहा है, बहुत अप्रिसिएशन मिल रहा है, बहुत रिस्पेक्ट मिल रही है आपके काम के लिए, आपके काम के लिए आपको जाना जा रहा है। ये चीज़ यहाँ पे है। लेकिन बहुत इमोशनल हो, किसी का दर्द नहीं देखा जाता। मतलब आपको पता है कि सामने वाला इंसान कैसा है, लेकिन वो दो मीठी बातें आप आके आपसे बोलेगा ना, ये दो आंसू चाहे झूठे ही सही बहा दिए, आप पिघल जाओगे, भरोसा कर लोगे और फिर से तकलीफ होती है। ये, ये एक फेज़ आप लोगों के साथ हो, ये एक चीज़ आप लोगों के साथ है। चलिए और देखते हैं क्या guidance है। <clears throat> Option two, The divine directed intervention and purpose. Divine intervention is occurring. Know that you are being guided. Happiness is your purpose. Happiness is your purpose. खुश रहना आपका पर्पस है और खुश रखना भी आपका पर्पस है। खुशियाँ बांटना आपका पर्पस है। कुछ लोग यहाँ पे सोच रहे थे मेरा सोल पर्पस क्या है, खुशियाँ बांटना। अब वो आप कैसे बांटते हो वो आपने देखना है, वो आपने डिसाइड करना है। तो ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए है।
पता नहीं आज ऑप्शन फर्स्ट की रीडिंग भी ऐसे आई थी <laughs> और आप लोग की भी ऐसी है कि किसी खास मकसद से ही आप इस दुनिया में आए हो। आप हमेशा you know know that you are being guided, आपको हमेशा गाइड किया जा रहा है, आपके एंजल्स, आपके स्पिरिट गाइड्स आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, आपको गाइड कर रहे हैं, और ये सब बातें आपको बहुत अच्छे से मालूम है <laughs> है ना? Okay, higher learning, you have learned from experience, no more studies now required to further progress. तो यहाँ पर डिवाइन की तरफ से मैसेज ये है कि यहाँ पर रुकना नहीं है, अभी और ज़्यादा यहाँ पर स्टडी करनी है, जो भी आपका फील्ड है, जो भी आपका सेक्टर है, और ज़्यादा नॉलेज लेने की ज़रूरत है, और ज़्यादा ज्ञान लेने की यहाँ पर ज़रूरत है, क्योंकि बहुत कुछ करना है। ये ज़िंदगी कम पड़ जाती है कभी-कभी, इतना पढ़ने के लिए हो जाता है। <laughs> कुछ वैसे ही यहाँ पर मुझे आप लोगों के लिए लग रहा है। बहुत सारे गोल्स हैं, बहुत सारे पर्पस हैं। आप लोगों का सपना हो सकता है मैं अपनी किताब लिखूँ, मैं अपनी बुक लिखूँ, मैं राइटर बनूँ, मैं अपने एक्सपीरियंस को दूसरों के साथ शेयर करूँ। ये चीज़ यहाँ पर मैं आप लोगों के लिए देख रही हूँ। तो देखो यहाँ पर अभी कहा जा रहा है कि ये लर्निंग वाला जो फेज़ है ये रुकना नहीं चाहिए। आपने अपना नियम बना लेना है कि मुझे दिन में आधा घंटा, एक घंटा जितना भी आप निकाल सकते हो स्टडी के लिए देना है तो देना है, एनी how देना है, ठीक है ना। Master Buddha, wow, increased awareness, deep connection, trust your inner voice. तो यहाँ पर मैसेज ये है भाई कि अपनी इनर वॉइस को सुनो, अपनी अंतरात्मा की यहाँ पर सुनो। बहुत ही प्योर सोल हो ऑप्शन टू। जो भी चीज़ आपको बहुत ज़्यादा करंटली इफेक्ट कर रही हो, फॉर एग्जांपल कोई डर है आपके अंदर, कैसे समझाऊं, जैसे सपोज जब कोविड था कुछ लोगों के अंदर ना ज़रूरत से ज़्यादा डर था, है ना, वो थोड़े ज़्यादा हाइजीन को लेके, चीज़ों को लेके ज़रूरत से ज़्यादा डर रहे हैं, ज़रूरत से ज़्यादा डर रहे हैं, समझ रहे हो मैं क्या कह रही हूँ। तो उन्होंने वो बीमारी को नहीं लिया लेकिन वो डर को ज़्यादा ले लिया। ऑफकोर्स हमको अवेयर रहना था उस सिचुएशन में, सबको ही you know precautions लेने थे, अवेयर रहना था, लेकिन पागल नहीं हो जाना था उस चीज़ के पीछे, राइट। अब यहाँ पे वैसा ही मैसेज कुछ कुछ है कि कोई चीज़ आपको बहुत ज़्यादा इफेक्ट करे जा रही है, ज़रूरत से ज़्यादा इफेक्ट करे जा रही है, आप ज़रूरत से ज़्यादा उस चीज़ के ऊपर पागल हो रहे हो, परेशान हो रहे हो। अपने उस कनेक्शन को समझना और उसको ही हील करने की ज़रूरत है। ये कुछ पास्ट लाइफ के इंसिडेंट्स की वजह से यहाँ पर आप लोगों के साथ है, ठीक है, ये चीज़ यहाँ पे है, तो उसको हील करने की ज़रूरत है यहाँ पर। यहाँ पर रेकी हीलर हो सकता है बहुत सारे लोग जो भी ये रीडिंग देख रहे हैं। चलिए अभी और देखते हैं। Option two, विशुद्धा ऑप्शन फर्स्ट के लिए भी था कि थ्रोट चक्रा के ऊपर काम करें एंड आप लोगों के लिए भी। आप लोग चाहो तो ऑप्शन फर्स्ट की रीडिंग एक बार ही देख सकते हो, ठीक है। सो यहाँ पे है विशुद्धा की एनर्जी। पहली चीज़ तो बता दूं कि जो भी ऑब्स्टेकल्स कहीं ना कहीं आप लोगों के जीवन में आ रहे थे वो दूर हो जाएंगे, ठीक है ना। इसके बाद यहाँ पे विशुद्धा की एनर्जी है और यहाँ पे लर्निंग का भी मैसेज है, अपने थ्रोट चक्रा के ऊपर और काम करो, ठीक है ना। ये मैसेज यहाँ पर आप लोगों के लिए है तभी, क्योंकि देखो यहाँ पर ना आपका कैसा सीन है, जैसे आप एक स्टेज पे हो, आप you know अपनी स्पीच दे रहे हो, बहुत सारे लोग सुन रहे हैं, तो आपको अपने थ्रोट चक्रा को बहुत अच्छा करना पड़ेगा। ये चीज़ यहाँ पर आप लोगों के लिए आ रही है, ठीक है। हम्म, कुछ लोगों के थोड़े से कम्युनिकेशन रिलेटेड इश्यूज यहाँ पर हैं। अपने थ्रोट चक्रा के ऊपर काम करें। बाकी आप चाहें तो लैपिस लज़ूली आज मैंने पहना हुआ है। ऑप्शन फर्स्ट <laughs> वालों को भी बोला था कि एक्सटर्नल हेल्प चाहिए तो आप ये लैपिस लज़ूली अपने लिए ले सकते हैं। बहुत अच्छा स्टोन है थ्रोट चक्रा के लिए, कम्युनिकेशंस के लिए। ओके ओके, इसके साथ यहाँ पे सत्वा की भी एनर्जी है आप लोगों के लिए। सो सत्व, you know, सत्व का मतलब समझ लीजिए एक ऐसी लाइफ जैसे आप एक मॉन्क की तरीके से जी रहे हो, एक साधु की तरीके से जी रहे हो। तो बाहर से तो आप इस मटेरियल वर्ल्ड में हो, लेकिन अंदर से एक साधु लाइक एनर्जी कि मोह माया नहीं है, मोह माया की चिंता नहीं है, राइट। ऑफ कोर्स अपना कर्म कर रहे हो, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को पूरा कर रहे हो, वो सब कुछ है, लेकिन अंदर से वो पवित्र पवित्रता होनी चाहिए ना। ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। हमेशा सच का साथ देना है। आपकी डाइट जो है वो जितनी ज़्यादा सत्व वाली डाइट, जैसे कि आपकी डाइट में मतलब you know junk food, process food को थोड़ा अवॉइड करना, अगर नॉन वेज को भी अवॉइड कर सको तो वो भी करना। जितना सिंपल खाना लोगे उतना आपके लिए अच्छा रहेगा, ठीक है ना। ये चीज़ें यहाँ पे कही जा रही है। और देखते हैं यहाँ से ऑप्शन टू, लास्ट क्या मैसेजेस हैं ऑप्शन टू के लिए। Morality, persistence. Okay, so option two यहाँ पर है पहला कार्ड मोरालिटी का। तो you know sometimes हमें लाइफ में कुछ टफ डिसीजंस लेने पड़ते हैं, लेकिन हमें यहाँ पर, आपके लिए यहाँ पर कहा जा रहा है कि अपने मोरल वैल्यूज़ के साथ काम करें। इवन अगर कुछ टास्क आपके लिए डिफ़िकल्ट है, जस्ट कंसिस्टेंट एफर्ट वहाँ पर करते रहें, कॉन्स्टेंटली उस चीज़ को अचीव करने के लिए करते रहें। हो सकता है शुरू में आपको कुछ मुश्किल लग रहा हो, लेकिन जितना ज़्यादा आप काम करोगे, एफर्ट्स करते रहोगे, तो You know आप उसे अचीव कर लोगे। गिव अप नहीं करना है किसी भी चीज़ के ऊपर, ये चीज़ यहाँ पर कही जा रही है। अब होता है ना कि हम अपने लिए सपोज़ कोई मंजिल डिसाइड कर रहे हैं, तो वहाँ पहुँचने में हमारे सामने काफ़ी बारी चैलेंजेस आते हैं, डिफ़िकल्टीज आती हैं, लेकिन उनसे हार आपने नहीं माननी है, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है। हो सकता है रास्ता इतना सिंपल नहीं हो, थोड़े बहुत डिफ़िकल्टीज आए, परेशानी आए, लेकिन आपने हार नहीं माननी है। ओके, ये चीज़ यहाँ पे कही जा रही है क्योंकि पर्पस बड़ा है ना, तो इतना इजी भी नहीं होगा, ये चीज़ है यहाँ पर। ओके, सो ऑप्शन टू ये है आप लोगों की रीडिंग। आई होप आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा मेरे साथ। अच्छी लगी हो तो इसको लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। एंड मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक के लिए बाय।